द्रिहां हम आप लोगों को एक ऐसे पाप के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे बहुत से लोग कर बैठे हैं या कुछ लोग कर बैठे होंगे और ये पाप इतना बड़ा होता है कि मरने के बाद भी इनसान का पीछा इस बात से नहीं छूटता और समाज में भी ऐसा करने वाले व्यक्ति को अच्छी नजरों से नहीं देखा जाता है जिहां अपने इस खास रिपोर्ट में आपको बताएंगे कि आखिरकार दुनिया का सबसे बड़ा पाप कोन सा है और हर पुरुष को किस बात का खास दौर पर ध्यान रखना चाहिए जिहां शास्त्रों में भी किसी स्त्री को नहते हुए देखना बेहत ही अशुब माना जाता है ऐसा करने वाला व्यक्ति महापाप का भागिदार हो जाता है जिहां स्त्री को स्नान करते हुए देखने वाला व्यक्ति पाप का भागिदार होता है क्योंकि शास्त्रों में भी बताया गया है ऐसा करने वाले व्यक्ति को कठोर से कठोर सजा भी मिलती है जिहां सही सुन आप सभी ने अगर ही गलती आप से जाने अंजाने में हुई है तो कोई बात नहीं है लेकिन अगर आप ही गलती जान बूच कर करते हैं कि आप किसी स्त्री को स्नान करते हुए देखे तो यखीन मानिये कि इसका आपके जीवन पर बेहत ही जादा नकारात्मक प्रभाव तो पड़ेगा ही बलकि आपके निधन के बाद भी आपको इस कठोर पाप का अंजाम भुगतना पड़ेगा जी हाँ यदि आप एक पुरुष है और किसी महिला को सपने में नहाते हुए देखते हैं तो इसका मतलब आपके जीवन में जल्द ही कोई खुबसूरत लड़की आने वाली है यानि कि आपका जीवन सबरने वाला है आपके जीवन एक नई सकारात्मक दिशा की और बढ़ने लगिन वहीं दोस्तों यदि किसी को नहाते हुए देखते हैं तो जल्द ही आपके पास मिलने वाला होता है सपने में यदि आप किसी अपने को दर्या में नहाते देखते हैं तो ये शुब संकेत माना जाता है जहां ऐसे सपनों को देखने का मतलब होता है कि आपके जो भी रोग है वो जल्द ही नश्ट होने वाले हैं लेकिन यदि आप सपने में खुद को ही तला प्रिपोर्ट में जरूर जाना नेक्स्ट नाइन स्प्रिच्वल से इंदो के रिपोर्ट प्रिपोर्ट नेक्सी नाइन स्ट्वल से इंदो के रिपोर्ट